हे गाइस, स्वागत है आपका द मिस्टीरियस 369 tarot में। कैसे हो आप सभी? उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे गाइस और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। सो गाइस, रीडिंग का टॉपिक है कि इस वक्त आपके पार्टनर क्या कुछ आपके बारे में सोच रहे हैं, कैसा वो फील कर रहे हैं। सो गाइस, सबसे पहली चीज़ तो ये कि अगर आप मुझसे इंस्टाग्राम पर जुड़ना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर आप पर्सनल रीडिंग चाहते हो तो whatsapp नंबर भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप मुझे मैसेज कर सकते हो। मैं वहाँ पर आपको सारी डिटेल्स दे दूँगी पर्सनल रीडिंग के लिए और क्या चार्जेस हैं, सारी चीज़ें उसमें होंगी। ओके, सो अभी हम रीडिंग को शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या आता है रीडिंग में। अभी आपके पार्टनर क्या फील कर रहे हैं आपके लिए, वो क्या सोच रहे हैं, कैसा वो महसूस कर रहे हैं। सो पॉजिटिव रहे गाइस। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं जो हमारे व्यूवर्स हैं उनके पार्टनर इस वक्त क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें। Alright, okay, I think perfectly नहीं हुआ मेरा जो है शफलिंग, आई थिंक अभी परफेक्टली नहीं हुई है, क्योंकि एक अंदर से फील होता है ना कि नहीं हुआ अभी करेक्टली, तो वही है। मुझे लगता है कि मुझे थोड़ा सा और इसको शफल करना चाहिए। Let's see, perfect. Okay, so let's see कि आपके पार्टनर अभी इस वक्त आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। पहला कार्ड मैं इधर से लूँगी। ओके, फाइव ऑफ सॉर्ड्स। मुझे ऐसा लगता है जैसे कि आपके पार्टनर जो हैं, अ, उनके साथ आपके कुछ ना कुछ ऐसे आर्ग्यूमेंट्स डेफिनेटली हुए हैं जिसके बाद में आप काफ़ी ज़्यादा हर्ट हो। ये यहाँ पर मुझे नज़र आता है। मीन्स कि उनके, उनका कुछ ऐसा बिहेव रहा है जिसकी वजह से आप अभी बहुत ज़्यादा हर्ट हो, आप बहुत ज़्यादा परेशान हो कि क्यों वो इस तरीके से बिहेव कर रहे हैं, क्यों वो इस तरीके से यू नो, अ, जो है सारी चीज़ें कर रहे हैं, क्यों इग्नोर कर रहे हैं, क्यों रूडली बिहेव कर रहे हैं, क्यों इतना कुछ ये बोल रहे हैं। सो इन सब के आंसर आप चाहते हो कहीं ना कहीं। सबसे पहली चीज़ तो आपके RELASTIONSHIP में कास्ट रिलीजन का इशू हो सकता है, ठीक है, और इसके अलावा भी अदर डिफरेंसेस हो सकते हैं। यू नो आपके ब-, जो पार्टनर है काफ़ी ज़्यादा शार्प माइंडेड है, ये मुझे दिखता है। ये जो है, अ, डिवोटी हो सकते हैं महादेव के, ये मुझे यहाँ पर नज़र आता है। हो सकता है ये बहुत ज़्यादा मानते हैं, उनमें बिलीव रखते हैं, ठीक है।
You know आपके जो पार्टनर है ना, एक्चुअली मुझे ऐसा लगता है कि जैसे अगर इनको RELASTIONSHIP में सीरियस सीरियस रहने के लिए कहा जाए तो इनसे सीरियस मतलब कि कमिटमेंट के लिए रेडी नहीं है, कोई ज़िम्मेदारी उठाने के लिए भी रेडी नहीं है, इसलिए जो है वो इस तरीके का बिहेव करते हैं। जैसे आप शादी की, फ्यूचर की, कमिटमेंट की बात करते हो तो ये जो है भागने की कोशिश करते हो उस सिचुएशन से, बजाय उस सिचुएशन को डील करने के या क्लियरिटी देने के। टेम्परेंस, इमोशनली कहीं ना कहीं कनेक्टेड तो हैं आपसे, लेकिन कमिटमेंट वगैरह के लिए रेडी नहीं है, ठीक है। I feel कि इनकी पर्सनल कुछ इश्यूज चल रहे हैं जिसकी वजह से ये थोड़े से मेंटली डिस्टर्ब भी चल रहे हैं, जिसकी वजह से भी जो है ये आपको कोई क्लियरिटी नहीं देते, आपको जो है आपके साथ रूडली बिहेव करते। Because क्या है कि आप इनसे जब भी ऐसी सीरियस बातें करते हो ना तो इस इंसान का क्या होता है कि इसको ना वो चीज़ें टेंशन देती हैं, इसको ये समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों मेरे को बोला जा रहा है, मतलब कि ये क्या है कि श्योरिटी नहीं है इनको, ठीक है। जैसे मान लो आप बात करो कमिटमेंट की या फिर किसी भी चीज़ की, इस RELATIONSHIP पे सीरियसनेस की, या फिर आप इनसे कुछ क्वेश्चन भी करो कि तुमने ऐसा क्यों किया या फिर तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, राइट। सो तो भी इनको प्रॉब्लम है, इनको लगता है कि जैसे कि बहुत ज़्यादा मेरे, मेरे से सवाल किए जा रहे हैं। और ये तब होता है जब इंसान के पास जवाब नहीं होता, ठीक है। तो आपके सवालों के इनके पास जवाब नहीं है, इस वजह से डिस्टर्ब है। इस वजह से क्या है कि आप जब भी बातें करते हो तो इनको जो वो बातें इरिटेट कर जाती है। क्यों? क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है उनके। किंग ऑफ वॉन्ड्स, अब भी अपने फ्यूचर के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, फ्यूचर को ज़्यादा, अ, अहमियत दे रहे हैं, या फिर मैं बोलूँ कि फर्स्ट प्रायोरिटी पे इन्होंने अपना फ्यूचर ही रखा है, अपना करियर रखा है, ठीक है। You know ये सिर्फ एक ही साइड अभी इनकी, इनका फोकस है। आपके साथ इमोशनली कनेक्टेड हैं, ऐसा नहीं है कि इमोशनली कनेक्टेड नहीं है, बट अभी जो है इन्होंने क्या किया हुआ है कि खुद के इमोशंस को बहुत ज़्यादा कंट्रोल किया हुआ है, इमोशंस में नहीं बह रहे हैं ये अभी, इमोशनली नहीं, ये अभी लॉजिकली प्रैक्टिकली बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। यहाँ से एक कार्ड लेंगे, six of wands. You know इनको जो भी ये काम कर रहे हैं ना उसमें इनको विक्ट्री चाहिए, इनको हारना पसंद नहीं है। अब इनको हारना पसंद नहीं है, इसीलिए इनको जो है हर काम में जीत चाहिए, ओके। ऐसा लगता है जैसे कि इनको प्रूफ करना है किसी को कि ये क्या कर सकते हैं। I feel या तो फैमिली को या फिर कुछ पास्ट में इनके साथ ऐसा हुआ जिसकी वजह से इनको लगता है कि मुझे प्रूफ करना है अपने आप को, you know, अ, मुझे दिखाना है कि मैं क्या कर सकता हूँ। तो आई वो एनर्जी भी मुझे इनकी दिखती है। हायरोफेंट, मे बी आपके RELASTIONSHIP में फैमिली इश्यूज़ भी हो सकते हैं, ये भी मुझे यहाँ पर नज़र आता है। एंड I feel कि आपके पार्टनर किसी की बातें बहुत ज़्यादा सुनते हैं। कोई है ऐसा पर्सन जिसकी बातें बहुत ज़्यादा सुनते भी हैं और उसकी बातों को जो है ये फॉलो भी बहुत ज़्यादा करते हैं। ओके, मीन्स कि वो कुछ भी कहे इनको बहुत जल्दी से दिमाग में बैठ जाती है। एक होता है ना कि किसी किसी की बातें ना दिमाग में बहुत जल्दी से समझ में आ जाती है, फिर बहुत जल्दी से दिमाग पे जो है वो असर डाल देती हैं। बहुत लोगों की क्या होती है, वो हमें कितना ही समझाने की कोशिश कर ले लेकिन हमें ना उनकी बातें समझ में ही नहीं आती हैं। तो कोई ऐसा पर्सन इनकी लाइफ में डेफिनेटली है जिसकी ये गाइडेंस लेते हैं या फिर जिसकी बातें इनके दिमाग पर बहुत असर डालती है, या फिर मैं बोलूँ कि दिमाग एक्सेप्ट करता है उन बातों को और ये मान लेते हैं, सही गलत भी नहीं देखते और ये मान लेते हैं। सॉरी गाइस, मैसेजेस आ रहे हैं इस वजह से ये वाइब्रेट कर रहे हैं, जस्ट वेट, मैं इसको बंद करती हूँ। Okay done, let's see. Nine of wands, अभी ये काफ़ी ज़्यादा अकेला फील कर रहे हैं, ठीक है। अभी जो है इनको ऐसा लग रहा है, ये इनकी थॉट्स हैं कि हाँ इनको अपने आप को प्रूफ करना है, अपने फ्यूचर पे फोकस है, इन सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हो रखे हैं अभी, इमोशनल हैं लेकिन अभी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल एनर्जीज़ हैं। और एक ये भी एनर्जी है कि काफ़ी अकेला भी फील कर रही हैं। मीन्स कि बहुत लोग हैं, कमी नहीं है लोगों की, बात करने वालों की कमी नहीं है, फ्रेंड्स की कमी नहीं है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं सपोर्ट की कमी इनको महसूस हो रही है। इनको लग रहा है कि कोई मुझे समझ नहीं रहा ठीक से, या फिर you know I think कि जहाँ ये काम कर रहे वहाँ पर लोगों के साथ झगड़े हो रहे बिकॉज़ इनको समझा नहीं जा रहा, इनकी बातों को गलत लिया जा रहा है, सही तरीके से समझा नहीं जा रहा इनको, तो इस वजह से भी कहीं ना कहीं ये टेंशन में है। एट ऑफ पेंटिकल्स, बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, ये कुछ अचीव करना चाहते हैं, कुछ नहीं बहुत चीज़ें अचीव करना चाहते हैं, जैसे कि मैंने बोला कि खुद को प्रूव करना चाहते हैं कि मैं भी बहुत कुछ कर सकता हूँ अपनी लाइफ में, और उसी के लिए जो दिन रात मेहनत कर रहे हैं, लेकिन अभी इनको सपोर्ट की ज़रूरत महसूस हो रही है। इनको ऐसा लगता है कि कोई लाइफ में ऐसा होने, होना चाहिए जो कि मुझे समझे। फोर ऑफ सोर्ड्स, ओवर थिंक भी बहुत करते हैं, ठीक है, ओवर थिंक भी बहुत करते हैं। मुझे ऐसा लगता है जैसे कि इनको किसी की नज़र भी लगी है, ओके, जैसे कि इनको किसी की नज़र भी लगी है जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा मतलब मेहनत तो बहुत करते हैं, काम भी बहुत करते हैं, लेकिन अभी हाल ही में क्या हो रहा है इनके साथ कि ये वो होते हैं ना कि शरीर में एनर्जी ना होना, इनकी एनर्जीज तो कुछ ऐसी है कि बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक हैं, लेकिन I feel कि अभी ये थोड़ा सा लो फील कर रहे हैं हेल्थ वाइज, ठीक है।
टावर, कोई है जिस जिन्होंने इनका ट्रस्ट ब्रेक किया है, जिसकी वजह से भी काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब है, ऐसा मुझे नज़र आता है। I think ये हेल्थ इशू अगर कुछ चल भी रहा है तो ये इसी इस वजह से भी चल रहा है, और लो एनर्जी अगर कुछ मुझे दिख रही है तो इस वजह से भी, बिकॉज कोई था जिस पर ये बहुत बिलीव करते थे, बहुत ट्रस्ट करते थे, जिन्होंने इनका जो है ट्रस्ट तोड़ा है, जिसकी वजह से भी ये काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, अभी बहुत ज़्यादा परेशान हैं दरअसल। तो आई थिंक किसी पर इन्होंने बहुत ज़्यादा भरोसा किया और उसी ने इनको धोखा दे दिया, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा स्टक हैं, जिसकी वजह से ये जो है कहीं ना कहीं अपने थॉट्स में ही फंस गए हैं। मीन्स कि इनका ये है कि मैं क्या सोचता था और वो क्या निकला, मैंने तो कभी एक्सपेक्टेशंस रखी नहीं थी कि ऐसा भी कुछ हो जाएगा और ये हो क्या गया। ओके, अभी तक जो साइन आए हैं वो मैं बता देती हूँ। Scorpio, Taurus, Sagittarius and Cancer, कर्क राशि, धनु राशि, वृश्चिक राशि, वृषभ राशि, ये साइन है यहाँ पर। Let's see, two of cups. You know, uh, कहीं ना कहीं uh, ये जो स्टक एनर्जी है, ये जो लाइफ में इनकी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, ये जो भी डार्क टाइम अभी इनकी लाइफ का चल रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इनको जो है health issues, health issues means mentally pressure दे रहा है, जो कि कहीं ना कहीं इनको जो है मेंटली स्टेबल नहीं होने दे रहा है। सो, ऐसे ही टाइम में क्या है, ये आपको भी बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। मीन्स कि you know, जब ये लोगों से डील कर रहे हैं, दुनिया से डील कर रहे हैं, तो ये देख रहे हैं कि दुनिया कितनी चालाक है, या फिर ऐसा नहीं, ये नहीं है, ये भी काफ़ी शार्प माइंडेड है, बहुत ये भी इंटेलिजेंट है, ऐसा नहीं है कि इनको कोई भी बेवकूफ़ बना दे। बट ये है कि कहीं ना कहीं इनको ये लगता था अभी तक, ये सोचते कि सब आपके जैसे ही हैं, लेकिन इस सोच में बदलाव आए हैं कि सब एक जैसे नहीं होते। इनको लगता है कि अगर आप, मतलब आपका जो बिहेवियर इनके लिए रहा है ना, बिल्कुल आपने जैसे कि खुद को इनको दे दिया, आप खुद को भूल गए और आपने जो है अपना सारा टाइम, अपना सारा प्यार इन पे लुटा दिया, तो इनको लगा कि ये, इनको ये ईगो हो गया कि मैं ही इतना जो है आ, पता नहीं मेरे में, मतलब इनको ऐसा लगने लगा मेरे अंदर देखो क्या चीज़ें ऐसी जिसकी वजह से जो है मुझे इतना मिल रहा है, ठीक है। उस मिलने की कदर करने के बजाय इनमें ईगो आ गया। और अब जो है क्या हुआ कि जब इन्होंने बाहर वैसे ही डील किया तो इनको समझ में आया कि सिर्फ प्यार करने वाला इंसान ही इतना उठा सकता है नखरे, और कोई नहीं उठा के लेता है। सो वही चीज़ है यहाँ पर कि आपकी जो प्यार है उसकी अहमियत हो रही है, कहीं ना कहीं इनका ईगो थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं ब्रेक हुआ है। ये तो मैं नहीं बोलूँगी कि इनका ईगो ब्रेक हो गया, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत इनका ईगो ब्रेक हुआ है।
And ace of cups. और अब जो है आपके लिए दोबारा से कहीं ना कहीं जो ये प्रैक्टिकली सोचने लगे थे, कहीं ना कहीं उनमें फिर चेंजेस आने हैं एनर्जीज में, ठीक है। मीन्स कि पहले आपके लिए इमोशनल थे, फिर आप फिर प्रैक्टिकल हो गए अपनी लाइफ के लिए, देन अब जो लाइफ में हुआ उसके बाद फिर से इमोशंस इनके अंदर आ रहे हैं, फिर से फीलिंग्स आ रही हैं आपके लिए, फिर से वही you know अटैचमेंट बढ़ रही है आपके लिए। Okay, and let's see knight of swords. ये एक्शन भी लेना चाहते हैं आपकी तरफ, ये आना भी चाहते हैं क्योंकि एक्शन का कार्ड है और सिर्फ जस्ट पहले दो कार्ड्स भी इतने अच्छे आए हैं। सो I feel कि वापस से आना चाहते हैं आपकी लाइफ में, चाहे आपकी सिचुएशन NO CONTACT है, चाहे आपकी सिचुएशन जैसी भी। और एक और चीज़, अगर आप किसी THIRDPARTY सिचुएशन में भी थे तो एक तरीके से मान लो कि THIRDPARTY का एंड है, जिसकी वजह से आपके पार्टनर काफ़ी डिस्टर्ब भी हो गए, उनके बीच में कुछ भी ज़्यादा अच्छा नहीं चल रहा था, उनके बीच में सब कुछ बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया सिचुएशन, जिसकी वजह से आपके पार्टनर स्टक भी थे। एंड रियलाइजेशन भी इनको आपके प्यार की तभी हुई जब ये एंड हुआ, ठीक है। तो THIRDPARTY से भी इनको कहीं ना कहीं धोखा मिला है। क्वीन ऑफ पेंटिकल मिस बहुत करते हैं अभी आपको, ठीक है, बहुत ज़्यादा आपको मिस करते हैं। एंड, uh, you know, uh, हो सकता है कि आपके लिए रिश्ते देखे जा रहे हो या फिर फैमिली की तरफ से आपके ऊपर प्रेशर हो शादी करने का, ये भी मुझे नज़र आता है। Ace of wand, physical attraction बहुत ज़्यादा है आपको लेकर के, एंड एक नई शुरुआत चाहते हैं। वही जो पहले आपके RELATIONSHIP में एक एनर्जी थी, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट थी, बहुत ज़्यादा पैशन था एक दूसरे को लेकर के, ये वही फिर से जो है चाहते हैं इस RELATIONSHIP में। And last card six of cups, soulmate connection आपका हो सकता है या फिर पास्ट लाइफ कनेक्शन आपका हो सकता है। एक्चुअली जो है आपके पार्टनर सोच रहे हैं किसी डेट वगैरह पे, मतलब न्यू बिगनिंग चाहते हैं आपके साथ, उसी के साथ ये सोचते हैं कि न्यू बिगनिंग क्यों ना कुछ अच्छे तरीके से की जाए, डेट वगैरह पर या फिर मिल के की जाए, जैसे कि कॉल मैसेज पर नहीं, ये आपसे मिल कर के बात करना चाहते हैं, ठीक है। मिल करके कुछ जो है आपको आई थिंक गिफ्ट भी देना चाहते हैं या फिर अपने फीलिंग्स आपसे शेयर करना चाहते हैं आपसे मिल करके। आपके साथ एक SOULMATE कनेक्शन इनको फील हो रहा है, ठीक है। You know ये तो रियलाइजेशन इनको हो गई है कि आपके इतना प्यार करने वाला इनको कभी कोई मिलेगा नहीं। देन इस रियलाइजेशन के बाद में काफ़ी हद तक इनके अंदर चेंजेस आ रहे हैं, इनके एनर्जीज में चेंजेस आ रहे हैं। देखो पहले सिर्फ आपसे इमोशनली कनेक्ट कर पाते थे ये, ठीक है, अंडरस्टैंडिंग थी इस वजह से। देन बीच में फिर ये बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल और लॉजिकल हो गए अपना। पहले क्या था कि ये सिर्फ नॉर्मल थे, ना तो ये अच्छा बुरा सोचते थे, ना ये सही गलत, ना फ़ायदा नुकसान सोचते थे, बस ये थे नॉर्मली थे।
बीच के टाइम में क्या हुआ कि ये बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हो गए, बहुत ज़्यादा लॉजिकल हो गए। और ये क्या सोचने लगे, क्या मेरा अच्छा है, मतलब क्या किस चीज़ में मेरा फ़ायदा है, किस चीज़ में मेरा नुकसान है। देन नाउ अब एनर्जीज़ में चेंज क्या आया है कि अब ये जो है बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गया। अब ये सोच रहे कि मेरे लिए क्या सही है और क्या गलत है, ठीक है, क्या मेरे लिए सही रहेगा, क्या मेरे लिए गलत रहेगा। बिकॉज़ इन्होंने जो है फ़ायदा नुकसान देख करके देख लिया कि जब हम किसी चीज़ में अपना फ़ायदा नुकसान देखते हैं तो हमेशा ज़्यादातर जो है हम डिसीजंस गलत ले जाते हैं। जब हम ये देखते हैं ना कि हमारा, हमारे लिए क्या अच्छा है और क्या बुरा है। सी मान लीजिए कि अभी मान लो कि कहा कहा जा रहा है कि पढ़ाई कर लो, पढ़ाई कर लो, ठीक है। अब वो क्या हो रहा है कि अभी ना हमें हमारे दिमाग में भी नहीं बैठ रही वो बात कि हमें पढ़ाई करने के लिए क्यों बोला जा रहा है, और हम ये देख रहे हैं कि अभी हमारा फ़ायदा नुकसान किस में है। तो हम सोचते हैं कि हमारा फ़ायदा है कि हमारी एज है, हम कुछ अर्न करें, ठीक है, पढ़ाई तो हम उसके साथ भी कर लेंगे, ओके। अब एक है कि हमारा सही और गलत क्या है, हमारे लिए क्या सही है क्या गलत है। तो अगर देखा जाए तो सही ये है कि अगर पढ़ाई करोगी तो आई थिंक आगे जाकर के लाइफ स्टेबल हो जाएगी। You know अभी शॉर्ट टर्म में अगर रिज़ल्ट नहीं है, आउटकम नहीं है, तो लॉन्ग टर्म में मिल सकते हैं। एंड ये बात बहुत ज़रूरी है कि पढ़ाई कभी भी वेस्ट नहीं जाती, कभी भी नहीं, वो कहीं ना कहीं लाइफ में आपके काम आएगी ज़रूर। सो, वही चीज़ है कि सिर्फ पढ़ाई की नहीं बोल रही, तो इस तरीके से मैं सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ कि you know प्रैक्टिकली जब सोचता है इंसान तो ज़्यादातर डिसीजंस गलत हो जाते हैं। या तो बैलेंस में रह कर के डिसीज़न ले, ना ज़्यादा प्रैक्टिकल ना ज़्यादा इमोशनल, या फिर जो है ये देख कर के लें कि क्या मेरे लिए अच्छा और क्या मेरे लिए बुरा है, ठीक है। कल को वो जॉब भी छूट जाए, पढ़ाई भी ढंग से नहीं हुई, फिर क्या होगा। अगर एज है पढ़ने की और मौका है, टाइम है, देखो मजबूरी हो तो मजबूरी में इंसान को बहुत कुछ करना पड़ता है, ठीक है। लेकिन अगर मजबूरी नहीं है, सब कुछ है, फिर भी हम ज़बरदस्ती जो है ये कर ले वो कर ले में टाइम वेस्ट कर रहे हैं, तो वही चीज़ है कि मजबूरी तो ठीक है, लेकिन जानबूझ करके हमारे पास सब कुछ है लेकिन उसके बावजूद भी हम टाइम वेस्ट कर रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं गलत हो जाता है। तो वही चीज़ इनके साथ हुई कि इन्होंने पहले फ़ायदा नुकसान देखा तो फ़ायदा नुकसान में इनका ही नुकसान हो गया, ठीक है, क्योंकि उनको उस टाइम फ़ायदा तो नज़र आया लेकिन उनको ये नज़र नहीं आया कि इस फ़ायदे के साथ मेरा नुकसान क्या है, ठीक है। अब जो है ये सही गलत को देख रहे हैं कि मेरे लिए क्या सही है और क्या गलत है। जब सही गलत को देखेंगे तो उसमें कोई नुकसान भी नहीं होगा, उसमें कुछ हार्म भी नहीं होगा, राइट। सो अब मैं आपके लिए जो है मैसेजेस देख लेती हूँ, बाबा के मैसेजेस देखती हूँ मैं आपके लिए कि बाबा आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। सो लेट्स सी बाबा की तरफ से आपके लिए क्या मैसेजेस हैं, बाबा आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं। प्लीज़ बाबा गाइड करें। Let's see.
वेट, ये नहीं खुल पाएंगे आई थिंक। ओके चलो जितना खुला है उतने में देखते हैं। ओके यहाँ से ये वाला कार्ड लूँगी सबसे पहले मैं। डिवाइन वननेस, यू नो यहाँ पर बाबा आपको क्या कह रहे हैं कि अपने आप को जितना हो सके डिवाइन के साथ कनेक्ट करो, ठीक है। कुछ पावर्स, डिवाइन पावर्स ऐसी है यूनिवर्स में जो कि कहीं ना कहीं यू नो ऐसी एनर्जीज़ हैं जो कि आप मतलब बिलीव तो नहीं कर पाओगे, लेकिन वो आपकी लाइफ में ना ऐसे ऐसे चेंजेस, ऐसे ऐसे बदलाव ला सकती है जो कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, ठीक है। कभी हमारे सपने में भी नहीं आया होगा कि सिर्फ हमारे सोचने भर से इतना कुछ हो जाएगा, ठीक है। सो जितना हो सके डिवाइन के साथ आप कनेक्ट होने की कोशिश करें। मास्टर्स विल, अपने पेरेंट्स की आप बात मानिए, आपके जो पेरेंट्स हैं ना आपको हमेशा सही गाइड करेंगे इस वक्त में, ठीक है। ज़्यादातर जितने हो सके अपने पेरेंट्स की बात को सुनिए आप। सेलिब्रेशन, कुछ ना कुछ गुड न्यूज़ आपको मिलने वाली है बहुत जल्दी, ठीक है। तो तैयार हो जाओ उस गुड न्यूज़ को सेलिब्रेट करने के लिए। डिटैचमेंट, यू नो कभी कभी क्या होता है कि ज़्यादा अटैचमेंट भी हमारे लिए ठीक नहीं होती और कभी कभी क्या होता है कि ज़्यादा डिटैचमेंट भी ठीक नहीं होती है, ठीक है। मीन्स कि ज़्यादा किसी से लगाव भी ठीक नहीं होता, ज़्यादा किसी से दूरियां भी ठीक नहीं होती। किसी से मेरा मतलब ये है कि मान लो कि आपको किसी से फ्रेंडशिप करनी है तो फ्रेंडशिप में क्या है कि आप इतना ही रखो कि आप उससे ज़्यादा अटैच भी ना हो और ज़्यादा आप ऐसा भी ना हो कि कभी मान लो आपको उसकी ज़रूरत भी पड़े तो आप ऐसे हो कि अरे अनजान है बिल्कुल हम तो, मतलब कि बात हो लिमिट में हो, ज़्यादा अटैचमेंट ना हो किसी से। वो अटैचमेंट क्या होती है कि दुखों का कारण बनती है, तकलीफ़ों का, क्योंकि वो इंसान किसी दिन अगर चला गया छोड़ करके तो फिर बहुत तकलीफ़ होती है, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर यह है कि जो लोग बहुत टाइम से अपने पार्टनर को मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और लॉ ऑफ अट्रैक्शन में लॉ ऑफ अटैचमेंट मीन्स कि टेलीपैथिकली उनको एनर्जी सेंड करने की कोशिश कर रहे हैं अपनी, सो उनसे मैं यही बोलूँगी कि अब उनसे कनेक्शन तोड़ लो। जितनी एनर्जी सेंड करनी थी आपने कर ली, अब है कि उन एनर्जीज़ को उनको फील करने का टाइम दो। मीन्स कि अब आप स्टॉप हो जाओ, अब उनके उनके बारे में सोचना बंद कर दो तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। अब इतना ज़्यादा मत सोचो। एंड लास्ट कार्ड में देखूँगी ये वाला, ऑल इज़ वेल, सब कुछ ठीक है, बस ये लॉ ऑफ डिटैचमेंट का यूज़ कर लो आप अपनी लाइफ में, ठीक है। सब कुछ ठीक है, मेडिटेशन करो, बहुत इंपॉर्टेंट है मेडिटेशन करना क्लियरिटी के लिए, आपके थॉट्स में क्लियरिटी के लिए meditation is very very important, okay. So meditation को ज़रूर करो।
And thank you so much guys. ये थी आप लोगों के लिए एक छोटी सी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट की हो, आई होप आपको पसंद आई हो। रेजोनेट की हो तो मुझे बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care, see you again.